Congress नेता और पूर्व cricketer navjot singh sidhu road rage case में सजा पूरी करने के बाद जेल से बाहर आ गए हैं। बाहर आते ही कांग्रेसी नेता ने पंजाबी सिंगर sidhu moosewala को याद किया था। अब नवजोत सिंह सिद्धू ने सोमवार को मानसा जिले में स्थित पंजाबी गायक के गांव जाकर उनके परिवार से मुलाकात की। उनके साथ पार्टी के कुछ नेता भी थे। पूर्व क्रिकेटर ने मूसेवाला के परिवार के साथ मीडिया से बात करते हुए केंद्र और राज्य सरकार पर जमकर निशाना साधा। नवजोत सिंह सिद्धू ने मूसेवाला की हत्या के लिए आम आदमी पार्टी की सरकार को जिम्मेदार ठहराया। उन्होंने कहा कि उनकी सुरक्षा घटाकर सूची सार्वजनिक क्यों की गई। नवजोत सिंह सिद्धू ने पंजाब में कानून व्यवस्था की स्थिति पर सवाल उठाते हुए कहा कि सरकार कोई भी हो, सरकार की पहली जिम्मेदारी है कि लोगों की जान की रक्षा करना। मैं पूछना चाहता हूं कि यहाँ की सरकार अपराध से रक्षा करती है या अपराध करती है।
महाराज, विश्व ਦਾ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਗਲੋਬਲ ਸਟਾਰ sidhu moosewala, ਉਹਦੀ ਸੁਰੱਖਿਆ 'ਚ ਕਮੀ ਕਿਉਂ ਕੀਤੀ ਗਈ? ਕਦੇ ਹੋਇਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸੁਰੱਖਿਆ ਵਿਡਰਾਅ ਕਰੋ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸੁਰੱਖਿਆ ਵਿਡਰਾਅ ਕਰੋ ਉਹਨੂੰ ਪਬਲਿਕ ਕਰ ਦਿਓ? ਇਹ ਨਾਰਮ ਹੀ ਹੈ ਨਹੀਂ। ਜੋ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੋਇਆ ਅੱਜ ਦੂਸਰੇ ਸਿੱਧੂ ਨਾਲ ਵੀ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ। ਜ਼ੈਡ ਪਲੱਸ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਸੀ, ਅੱਜ ਤੇਰਾਂ ਬੰਦੇ ਰਹਿ ਗਏ। ਕਿਉਂ? ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਵੇਂ ਉਹਨੂੰ ਚੁੱਪ ਕਰਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ।
बता दें, sidhu moosewala को कांग्रेस में लाने वाले नवजोत सिंह सिद्धू और राजा वड़िंग ही थे। उन्हें चुनाव में टिकट भी हाईकमान ने सिद्धू के कहने पर ही दिया था। नवजोत सिद्धू ने ही sidhu moosewala को राहुल गांधी से भी मिलवाया था। sidhu moosewala की हत्या के समय जेल में होने के कारण नवजोत सिंह सिद्धू उनके परिवार से नहीं मिल सके थे। हालांकि सिद्धू के ट्विटर अकाउंट पर दुख व्यक्त किया गया था। इस बीच sidhu moosewala के पिता बलकौर सिंह ने रविवार को कहा था कि वो जालंधर उपचुनाव के दौरान सरकार के खिलाफ प्रचार करेंगे। जेल से बाहर आने के बाद भी नवजोत सिंह सिद्धू ने उनकी सुरक्षा कम किए जाने के बाद राज्य और केंद्र सरकार पर निशाना साधा था। एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा था, मेरी सुरक्षा कम की गई, पहले एक सिद्धू को मरवा दिया, अब दूसरा भी मरवा दो। सरकार ने नवजोत सिंह सिद्धू की सुरक्षा कम कर दी है। पहले उनके पास पच्चीस सुरक्षाकर्मी थे, लेकिन अब उनकी गिनती कम करके बारह कर दिया गया है।